मिθन रासी वालों का आजिका रासी फल यानि कि 6 मई 2020 का रासी फल तो नमशकार दोस्तों आईए आज के बीडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से कि आज का दिन आपके लिए कैसा बितने वाला है आज के दिन आपके जीबन में क्या-क्या बदलाब हो ये साड़ी बाते जानेंगे तो वीडियो को आप सुनते रहे परंतु सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ छे मई दो हजार बीस के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है चतुर दसी नक्छत्र है चित्रा पक्छ है सुकल पक्छ और दिन है बुद्ध बार आज के दिन स सुर्य उद्य हो रहा है पंच बज के 36 मिनट में सुर्यास्त हो रहा है छे बज के 69 मिनट में और रितू है ग्रिस्म आज का दिन काल है तेरह घंटे 23 मिनट 49 सेकेंड का महिना है वैसाख आज के दिन आपके लिए सुभ समय नहीं है अशुभ समय सुरू होता है 11 बज के 51 मिनट एम से 12 बज के 44 मिनट पी एम तक और राहुकाल सुरू होता है 12 बज के 17 मिनट से 1 बज के 58 मिनट तक और दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब बात करेंगे आपके आज के दिन के बाड़े में दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्येशाली रंग भाग्येशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वीडियो के नीचे ओम स्री गनेशाय नम्ह आप कमेंट कर दें तो अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों सबसे पहला है आपका स्वास्त के लिहाद से आज का दिन आपके लिए सामाने रहने वाला है न जयादा बेहतर न जयादा खराब आप में से जो भी लोग नसापान करते हैं धुम्रपान करते हैं सराव का सेवन करते हैं वो सभी लोग आज के दिन नसापान बिलकुल भी न करें अन्यता आने वाले वक्त में आपका श्वास्त खराब हो जाएगा और परेशानी का सामना आपको काफी जयादा करना पड़ रहने वाला है आज के दिन अपने खर्चे पे आप कंट्रोल कर लें अगर आप फालतू में पैसे खर्च करते रहते हैं तो दैनिक जीबन यापन के लिए आपके पास पैसे ज्यादा मात्रा में नहीं रहेगा इसके बाद है आपका पाडिवारिक जीबन तो पाडिवारिक जीबन के लिहाद से आपका शमय बहुत ज्यादा बेहतर और सांदार रहने वाला है आज के दिन आपके घर पडिवार वालों के शाथ आपका शंबंध अच्छा रहेगा आज से पहले अगर आपके घर पडिवार में किसी विक्ती के शाथ आपका शंबंध खराब हो गया था तो आज के दिन अपने शंबंध को आप अच्छा और मजबूत करने का प्रयास करें इस काम को करने में आपका भग्य आपका पूरा साथ देने वाला है इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है प्रेम शंबंध के लिहाज से आपका समय सामानने से थोरा सा बेहतर रहने वाला है आज के दिन आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के शाथ आपका शंबंध अच्छा भी रहेगा और आप दोनों में आज के दिन नोक जोक भी हो और सांदर रहेगा इसके बाद है आपका कामकाज दोस्तों आज के दिन अपने कामकाज में अगर आप कोई पडिवर्तन करना चाहते हैं तो ऐसा कुछ आप न करें क्योंकि पडिवर्तन के लिहाज से आपका समय आपका साथ नहीं देगा इसके बाद जानते हैं कि आज के दिन आपके लिए भग्यशाली रंग क्या है दोस्तों आज आपके लिए भग्यशाली रंग है सिल्वर और सफेद भग्यशाली अंक है आपके लिए दो यनि की टू इसके बाद जानेंगे आपके आज के दिन के उपाई के बाड़े में उपाई ये है कि आज के दिन आप हनुमान जी की पूजा करें और साथ में बजरंग बान का पाठ करें आपका समय सांदार हो जाएगा और आज के दिन कहीं कोई समस्या नहीं होगी तो यही था आपके आज के दिन का रासिफल इस वीडियो को आप लाइक कर दे हर जिग सेयर कर दे और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में हर हर महादेव